सरकार फासिवाद ही हो सकता है पर मुझे एकिन है कि सरकार बेवकूफ है एक नंबर का बेवकूफ है जैसे कुटे होते हैं पटना में भी करते ही होंगे जो कुटे हैं गाड़ी के पीछे भागते हैं सर जब इनको पूरी कचोड़ी बनाना नहीं है तो इतना आटा क्यों गूंद रहे हैं जब इनको एनरसी करना नहीं है तो एनपियर कर क्यों रहे हैं किस बात के लिए नपियर कर रहे हैं चाहे उसमें वो छे सवाल हो या ना हो चोटी सी शेयर में कोई प्रोटेस्ट होता है स लुद नाभी नहीं पता है तुम्हें तो जो यह NRC और NPR इस देश की हर गरीब हर महीला हर आदिवासी दलित के किलाफ़ उसको यह से किस तरीके से हिंदू मुसल्मान बनाये जाए और हिंदू मुसल्मान बनाने के लिए बनाया जो कानून है वहें नागरिकता संसोधन आसा में एनर्सी हुआ उसमें 12 लाख हिंदू थे 6 लाख मुसल्मान थे 1 लाख आदिवासी थे पर एक चीसम बूल जाते हैं उसमें सब्पर फिस्दी महिलाए थे आवास दो आवास दो दन्यवाद जैसे सकील साब ने कहा ये मेरा पहला दोरा नहीं है बियार का पर पहला राली है पांच बार पहले आ चुका हूँ करीबन 15 जिला गूम चुका हूँ 14-15 जिला गूम चुका हूँ हर चोटे-चोटे शेहर में जाके हम बात कर रहे थे कि क्यों NPR, NRC और CA इस देश के हर नागरिक के खिलाफ है पहले हम जो है इस देश के नागरिक सरकार को चुनते थे आज सरकार नागरिक को चुन रहे ये बदलाव जो सरकार ने लाया है नागरिक जो सरकार को चुनते थे आज सरकार कह रहे कि हम नागरिक को चुनोंगे और हम तैय करेंगे कि कौन नागरिक होगा और कौन नागरिक नहीं होगा ये बदलाव, ये हिम्मत, सरकार में कैसे आई, ये हमें समझना होगा पर उससे पहले, अगर इससे, मान लीजिए, दस गुना कम भी अगर लोग आए और हम इच्छा यहां होते, तो आपसे एक सवाल जरूर पूछता, मैं वो सवाल पूछने वाला हूँ मैं इस देश के 130 करोड देशवासियों से पूछना चाहता हूँ गुस्ट पेटियों को चुन-चुन के बाहर निकालना चाहिए कि नहीं? हाँ ए ना? हाँ जब आप हाँ कहते हैं, तब वो नर्सी और इन्पियर लेके आते हैं आपकी हाँ कहने से ही वो नर्सी और इन्पियर लेके आते हैं क्यों? अगर आपको ड्राइविंग आता हो, नहीं आता हो पर गाड़ी चलाएंगे पुलीस वाला आपको पक्ड़ेंगे यह नहीं पूछता आपके पास कि आपको चलाना आता है कि नहीं आता है आपसे क्या पूछता है लाइसेंस है कि नहीं पूछते है अगर मान लीजिए आप पेंशन ले रहे हैं ओफिस में जाते हैं और वहाँ जाके आप बोलूं कि मैं जिन्दा हूँ मेरा पेंशन दो तो सरकारी दफ्तर में वो बोलेंगे आप जिन्दा हो खुद आने से नहीं चलेगा आप लाइफ सर्टिफिकेट दो और अगर मान लीजे आप इस साल का दिया और पिछले साल का गलत हैं जिन्नोंने कहा कि गुस्पेटियों को बाहर निकालना चाहिए आप से मैं पूचूँ कि कौन गुस्पेटिया है जिसके पास कागस है चाहे वो आदार काड़ो बोटर आईडी काड़ो पैन काड़ो वो सब सोचते हैं कि हम नागरिक है जिसके पास कागस नहीं है वो न सवाल यही था पहले गुस्पेटिया बोला बाद में बोला कि जिसके पास कागस नहीं है ये दो मिनिट में जब उसका आर्थ आप समझ गिया कि गुस्पेटिया मतलब जिसके पास कागस नहीं है आपका जवाब बदल गया सरकार यही चाहते कि आप समझे नहीं बात को इस त सकता है और यह बताओ अमिच्छा ने खुदी हमें बताया कि ना आधार कार्ड नागरिक्ता का प्रमान पत्र है ना वाटर एडी कार्ड है ना आपका रेशन कार्ड है रवाटर कार्ड ना वाटर एडी कार्ड से नागरिक्ता संशोधन कानून उस दिन अमिच्शा ने कहा पारलमेंट में आके कि कान खोल के सुनलो हम एनारसी लेके आएंगे उस दिन पर आंदौलन शुरू नहीं हुआ था आंदौलन शुरू हुआ दो हफ़ते जन्ता ने आंख से आंख मिला के सरकार से सवाल पूछने लग गया तो प्रदान मंत्री राम लेला मैदान से कहते हैं एनारसी हे क्या मैं तो जानता ही नहीं दर गया मैं समझता हूँ अगर एक माइना हो और हम आंदौलन करे तो प्रदान मंत्री कहेंगे अमिच्शा हे कौन मैं तो जानता ही नहीं क्योंकि जनता की सवाल उन्हें अभी तक देखा नहीं है लोगतंत्र हे किया वो समझे नहीं है उनको लगता है जिस तरीके से अपने सांसदों को डुरा जमका के घ्लट पास किरा जा सकता है वैसे पूरा जनता को भी लैंग में लेके आ सकता है अभी हाली में मैंने सुना बिहार के सांसदों के बारे में कि उन्होंने इतने सारे उनके पास काम होता है इसलिए बिना देखे वो कानून उन्होंने संसद में सपोर्ट कर दिया था शायद बिहार के मुक्यमंत्री ने कहा है सोचिए चोटी सी शेहर में कोई प्रोटेस्ट होता है सारे मीडिया वाले प्रोटेस्ट उनके पास जाते और बोलते है किस की विरोध कर रहे हो तुम किस की विरोध कर रहे हो तुमको पता है किस बात की विरोध कर रहे है यही मीडिया वाले वो सांसदों से नहीं पूश्टा कि किस बिल का समर्थन करके आये तुम उतना भी नहीं पता है तुमके और एक आप मादनी से पूश्टा है कि पूरा कानून की बात बताओ जिसने कानून बनाए उसको नहीं पता है कि कौन सी कानून बना के आये हैं क्योंकि अमिच्छा ने धमकाया और डर गे पर जंता नहीं डरते अमिच्छा का ना पैसे से लालच है हमारा ना उसका बंदू का डर है हमे इस बात को सरकार को समझना होगा जितना जल्दी समझेंगे उतना ज्यादा बेतर होगा जो सरकार ये कहते हैं कि हम NRC नहीं करेंगे पर NPR करेंगे हम NRC नहीं करेंगे पर NPR करेंगे मैं आपको बताना चाहता हूँ NPR का NRC के सिवाए कोई existence नहीं है कोई वजूद नहीं है ये बात सीतापूर में उतरपरदेश में सीतापूर में एक सभा में में वोल रहा था तो वहाँ के एक मैला साती खड़े होके पूछ रहे सर जब इनको पूरी कचोड़ी बनाना नहीं है तो इतना आटा क्यों गूंद रहे जब इनको NRC करना नहीं है तो NPR कर क्यों रहे किस बात के लिए NPR कर रहे चाहे उसमें वो छे सवाल हो या ना हो ये यहां के सरकार से भी मैं यह कहना चाहता हूँ जब आप खुद ही कह रहे कि आपको NRC नहीं करना है तो चाहे वो छे सवाल हो या ना हो आपको पूरी तरीके से NPR वापस लेना होगा जब तक नहीं लेंगे तब तक आंदोलन जारी रहेगी दूसरी बात कानून की जो NRC और NPR इस देश की हर गरीद के खिलाप है और घासकर मैं केरला से हूँ आप जैसे हम भी पुरा देश में हर जगा बसे हुए है और हमारे अगर कहीं अमल रहते हैं वहाँ जाके हमारे से पूछे कि तुम्हारा सफुरा डोकिमन लेकिया हो हमारे से मुश्किल हो जाता है दिखाना हमसे नहीं हो पाएगा तो ये जो NRC और NPR इस देश की हर गरीब के खिलाफ है हर मैला के खिलाफ है आसा में NRC हुआ उसमें 12 लाख हिंदू थे 6 लाख मुसल्मान थे 1 लाख आदिवासी थे पर एक चीसम बूल जाते है उसमें 70 फिस्दी मैलाए थे सबसे ज़्यादा जो जिसकी उपर इसका अधर पड़ा है वो मैलाए है क्योंकि उन्हीं के पास कागज नहीं होते है 18 साल से पहले कहीं शादी हो जाते है उसकी बाद पहले कागज बनते हैं अपने पती के नाम पे अपने माबाब के नाम पे वो नहीं स्थावित कर पाते हैं कि हाँ हम इस गर से इस जगह से आए हैं और इसी बात पर हुआ अभी आसाम में 15 कागस थे उनके पास एक माईला के पास 15 कागस उनके पास जमीन के डोकिमेंटे बैंक के डोकिमेंटे आदार काड वोटर एडी काड हर चीज था पर वो यह नह सपराशी और इनपिर इस देश की हर गरीब हर महिला हर आदिवासी हर दलिक के किलाब है। उसको यह सच्खे किस तरीके से नागरिक्ता संचोधन कानून है धरम के आदार पर नागरिक्ता में पहली बार धरम लेके आया गया है वो कहते हैं यह तो नागरिक्ता देने वाला कानून है कहते हैं कि नागरिक्ता देने वाला कानून है पर धरम के आदार पर देंगे जब धरम के आदार पर कुछी देते ह तो धरम के आदार पर कुछी स्थीन भी लेते हैं अगर दस लोग बैठे हैं और उसमें से धरम के आदार पर मैं पांच लोग को खाना दू तो वो ही बराबर है कि धरम के आदार पर दूसरे पांच को ना दू और जब एनारसी के साथ लेकि इसको जोड़ा जाता है जैसे आसाम में हुआ 19 लाक लोग निकले लिस्स से बाहर जिसमें 12 लाक हिंदू है 6 लाक मुसल्मान है 1 लाक आदिवासी है मान लीजिए मैं हम सब परिशान है पर अगर मैं हिंदू हूँ तो यह बोलते है कि यह कानून आपको मदद कर सकता है आपको वापस नागरिक्ता मिल सकता है और अगर आप मुसल्मान है वही कानून आपको बोलेगा कि नहीं आप तुम डिटेंशन सेंटर जाओ तो जो नागरिक्ता देने वाला कानून किस तरीके से नागरिकता चीनने माला कानून बन जाता है ये भी समझने के जरूरत है ये इसी लिए हम C.A. को भी उतना ही सक्ति से विरोध करना चाहिए जितना N.P.R. और N.R.C. के विरोध हम कर रहे हैं ये कोई सब जुडिस की मैटर नहीं है इस देश में कानून आए है आंदोलन से कानून गय है आंदोलन से कानून बदलाव आए आंदोलन से और ये कानून भी जाएगा आंदोलन से ही ये चीज़ याद रखिएगा एमर्जनसी वापस कोई जुडिशरी के ओडर से नहीं गया था जो एमर्जन्सी वापस गया था वो इसी बात के लिए गया था और इसी धर्ती से शुरू हुआ था जे प्रकाश आंदोलन जनता के आंदोलन से एमर्जन्सी वापस गया था और जनता के आंदोलन से ही ये कानून भी वापस जाएगा चाहे सुप्रीम कोट जो भी सुद्जे ये जिससे मेदाता ही कह रहे थे अधा आपको कितना लोग को लगता है कि सरकार फासिवादी है हाथ उपर करे सबको लगता है हाँ सरकार फासिवादी हो सकता है पर मुझे यकीन है कि सरकार बेवकूफ है एक नंबर का बेवकूफ है जैसे कुट्टे होते हैं पटना में भी करते ही होंगे जो कुट्टे हैं गाड़ी के पीछे भागते हैं देखेंगे नहीं गाड़ीयों के पीछे भागता है एक दिन उटके सुबा डिसेड कर लेते हैं या शाम को रात को, हाँ काला गाड़ी के पिछे भागना है, वो भाग लेखते हैं, भोगता बहुत है, गाड़ी तक पहुंच जाता है, उसके बाद उसको पता नहीं होता करना क्या है, वो इधर दर देखने लग जाते हैं, ये सरकार भी वैसे ही है, नोट बंदी किया, एक हम सब का एड़ देखके, आज कुछ तूफा नहीं करते हैं, करके, उन्होंने एक दिन डिसेड कर लिया, कि हम आज नोट बंदी करेंगे, कर लिया, तीन मैने जन्ता को परिशान किया, आज तक अर्त्विवस्ता उतना ही खराब, उससे ज़्यादा खराब हालत में होगे, एक पैसा कालादन नहीं मिला, करने के बाद, उनको आइडिया नहीं कि अभी करना क्या है, बागा, भोका, अभी पता नहीं करना क्या है, तीन सो सतर हटाया, छे मैने से उपर हो गया, बहुत भोका, बहुत ज़्यादा भागा भी, अभी उनको पता नहीं कि करना क्या है, य आप बंगलादेशी आया है तो सरकार के ओफिसर कहते हैं उसके बारा में हमने सोचा नहीं शायद वो एक बड़ा यूंता हो सकता है भाई तुमने सोचा ही नहीं है तो भागा क्यों बोका क्यों सोच लेते कि वहाँ पहुंचने के बाद हम सोचेंगे कि करना क्या है खिसी का फैदा करने के लिए ये हर एक इंसिदन में हर एक चीस में समझता हो फासिवादी हो सकता है पर बेवकूफ जरूर है अंदर जो है जब हमिशा कहते हैं कई बार में जाके पूछता हूं कि आपको वो पूछते हैं कि हमिशा ने तो कहा है कि हम एक इंच भी पीछे नहीं हटेंगे मैं उनको कहता हूं कि जब वो कहता है कि एक इंच भी पीछे नहीं हटेगा उसका चेहरा मत देखो उसका पैर पे देखो वो दो किलोमेटर पीछे जाके कह रहे हैं कि हम एक इंच भी पीछ नहीं करेंगे अगर वो पिछे हटे न हटे हम जरूर आगे बढ़ेंगे हर जगा जब यह शुरू हुआ अंदोलन के कई लोगों को यह लगता था यह सरकार वापस लेंगे कि नहीं पर उसने विबक्ष की दल भी इस कानून के बारे में कुछ सही डंग से बताने रहते आंद कानून भी जाएगी इतना तो जीद आपने पका कर चुके हैं जिस दिन ये सरकार गिरेगी उस दिन ये कानून जाएगी स्थाई नहीं है कानून दूसरी बात जो बच्चे स्टुडेंस उनको लगता था कि फेस्बूक इंस्टेग्राम में कुछ ठ्रेंच चलाना है लोग पतंतर के लिए लाठी खाने के लिए तैयर हो गया इस देश के भविश्युन उन्हें सुरक्षित कर लिया है इसी आंदोलन का देन है थीसरी बात जो कहीं जगा में जाता था एक मुस्लीम समुदा है जो रहते हुए भी गायव रहना चाहते थे कोई सोशल इसमें बाहर आ ना नर्सी होने देंगे ना इन प्यार होने देंगे और ना हम इस सरकार से यह वी वापस यह कानून भी वापस करवाएंगे पर उससे पहले एक छोटी सी नारा मैं आपको करना चाहता हूँ 46 साल की सबसे जादा बेरोजगारी है आज हर एक गंटे में एक बेरोजगार आत्मात्या कर रहे हर गंटे एक नवजवान उसको लगता है कि उसको नाकरी नोकरी नहीं मिल रहे है वो इसलिए है क्योंकि उसके जिम्मेदारी है वो जिम्मेदार है वो पोलिट टेक्निक में civil नहीं किया होता, iti किया होता, iti नहीं तो be किया होता, computer कर लिया होता, उसको लगता है कि उसके जिम्मेदारी है, जिम्मेदारी किसकी है, सरकार किसकी है, सरकार हमारी तो हम, तो हमारी कानून ना आते हो, सरकार जो है, मोधी के, जिम्मेदारी किसकी है, तुम्हें कहूंगा देश में बढ़ती बेरोजगारी आप कहेंगे मोधी तेरी जिम्यदारी देश में बढ़ती बेरोजगारी घूम रहे हैं बलातकारी जवान सभी तुझे वोठे प्यारी जवान सभी तुझे वोठे प्यारी लास्ट एक बात कहेंगे मैं अपना बात खतम करूंगा हर जगा महिलाएं बैठे हुए हैं हर जगा 500-600 जगाओं पर महिलाएं बैठे हुए हैं उन से मैं पूछता हूँ कि क्यों बैठे हैं वो कहते हैं देश को बचाना है सम्विदान को बचाना है पर से सबसे अधिक एक चीज़ कहते हैं इस देश को हमारे बच्चों के लिए बचाना है अपने बच्चों के लिए बचाना है और मैं यकीन के साथ कह सकता हूँ जब कोई मा अपनी बच्चे के रहे लड़ता है ना तो जीत सिर्फ मा के हो सकते हैं और किसी का हो कोई नहीं सकते इसी बात में यकीन के साथ कह सकता हूं इस जांदोलन में जीत सिर्फ हमारी हो सकती है और किसी का हो नहीं सकती जैहिंद धन्यवाद